जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस क्वेश्चन एयर प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। और ये नाम सुन के थोड़ा कंफ्यूजन आया होगा दिमाग में, थोड़ा कंफ्यूज हुए होंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, आसानी से समझते हैं। जो Question Session Program YouTube में चल रहा है, हफ्ते में चार दिन, सब्जेक्ट वाइज Topic wise वो वैसा ही चलते रहेगा, उसी पे ही आधारित है आपका क्वेश्चन एयर प्रोग्राम, जो कि सिर्फ और सिर्फ मिलेगा हमारे यूट्यूब, हमारे Competition Community के मोबाइल ऐप में और Competition Community के वेबसाइट में। अब इसको एक्सेस करने का तरीका भी समझाता हूं, लेकिन उससे पहले याद रखना है इसके फायदे क्या है। इसमें आपके परफॉर्मेंस नजर आएंगे, वो कुछ इस प्रकार से होंगे। देखिए कि जो बच्चा पूरे हफ्ते चार दिन अच्छा परफॉर्म करता है और फर्स्ट रैंक में आता है, तो याद रखिएगा उस बच्चे को मंथली करंट मैगजीन जो है, करंट मैगजीन जो मंथली होती है हमारी आती है Competition Community की, वो मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, ई बुक रीडर के माध्यम से। उसके बाद यहाँ देखिए कि जो बच्चा अगर पूरे महीने भर में परफॉर्म करता है तो उसको पांच टेस्ट सीरीज जो कि आगे आने वाली प्रीलिम्स के लिए Competition Community में हो रही है, तो आपको वो उसका एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा जो बच्चा परफॉर्म करेगा। अब समझते हैं कि ये प्रोग्राम कैसा होगा। तो याद रखिएगा जो बच्चा दो अगर पांच क्वेश्चन सही बनाता है तो उसे दो स्टार मिलेंगे, जो बच्चा सात क्वेश्चन सही बनाता है तो उसको थ्री स्टार, दो बच्चा नौ क्वेश्चन आपका सही बनाता है तो उसको फोर स्टार, जो बच्चा दस के दस सही क्वेश्चंस बनाता है तो उसे फाइव स्टार मिलेंगे। इसी के अकॉर्डिंग ही आपका जो है मेजरमेंट सारा होगा, then उसके बाद आपका रिजल्ट रिलीज किया जाएगा, ठीक है। और याद रखना है छात्रों कि अगर मोबाइल ऐप डाउनलोड करने के माध्यम से किसी प्रकार से समस्या होगी तो आप Question Session Program में यहाँ देख सकते हैं। Question Session Program के नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका मोबाइल ऐप का लिंक दिया हुआ है, उसे क्लिक करेंगे। Then आप गूगल स्टोर में जाएंगे, गूगल स्टोर में डाउनलोड करना होगा उसे, और डाउनलोड करने के पश्चात आपका क्या होगा, उसमें लॉगिन करना होगा। और लॉगिन करने के पश्चात आप देखेंगे कि सामने में आपको क्वेश्चन एयर प्रोग्राम दिखाई देगा। अब जो है आपके लिए चैलेंज आता है, आप दस में से दस क्वेश्चन अगर सही बनाते हैं और आपका अगर आप परफॉर्म करते हैं तो आपको वेबसाइट में आप दिखे जाएंगे, आपका नाम शो करेगा उसमें, ठीक है। ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं हमेशा आप लोगों के साथ एक शुभ विचार लाता हूं। उससे पहले मैं छात्रों को बोलना चाहूँगा कि जो छात्र पूरा वीडियो देखता है वो ज़रूर लास्ट का क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में दे, ताकि उससे खुद का उसे आकलन हो सके कि वो सही उत्तर दे रहा है या नहीं दे रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। इन्हें तो आप अच्छी तरह से जानते हैं, गौतम महात्मा गौतम बुद्ध जी, ठीक है। ये कहते हैं कि घृणा, घृणा से कभी कम नहीं होती। याद रखिएगा, घृणा जो है वो कभी घृणा से कम नहीं होती। अगर एक उद्देशित रूप से अगर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के क्षेत्र में अगर देखें तो कई बार होता है कि हम अलग वे पे जाएंगे, जैसे घृणा के वे पे ना लेते हुए एक अलग वे पे सोचें तो हम कभी ना कभी फ्रस्ट्रेट होते हैं, कभी ना कभी जो है हमारे पढ़ रहे हैं सर और आपका एग्ज़ाम निकल नहीं रहा है, कोई बात नहीं, कोई सी भी सिचुएशन रहे और इनकी सोच देखिए, ऐसे ही इन्हें जो है एशिया का ज्योतिपुंज नहीं कहा जाता। ये कहते हैं नीचे में प्रेम से होती है। इनका अप्रोच देखिए, इनकी सोच, इनकी जो चिंतन मनन और स्मरण क्षमता से जो इन्होंने उपदेश दिया है, जिनके बारे में आज पढ़ेंगे डिटेलिंग में। इससे पहले वाला सेशन जो था आपका बेसिक सेशन था, आज थोड़ा एडवांस रहेगा, तो सारे बच्चे अच्छे से सावधानी से इसे देखें। तो इनका अप्रोच देखिए कि ये कह रहे हैं कि घृणा कभी घृणा से कम नहीं होती। किससे कम, किससे जाती है आपका? प्रेम से होती है। तो याद रखिएगा, प्रेम की भावना अपने पढ़ाई पे निरंतर रख, निरंतर बनाए रखिए और प्रेम की भावना अपने पढ़ाई में रखिए। और याद रखिएगा छात्रों, सफलता बिल्कुल आपके कदम कदम चूमेगी। तो बिल्कुल निरंतरता अपनी बनाए रखना है। इसी प्रकार जो है क्विक रिवीजन फॉर्मेट में जो सेशन चल रहा है उसको प्रॉपर फॉलो करते जाइए। और जो बच्चा पहली बार इस सेशन को देख रहा होगा उससे मैं निवेदन करना चाहूँगा कि वो पहले जो है आपका सब्सक्राइब करें, देन उसके बाद जो है आपका बेल आइकॉन को दबाए ताकि नोटिफिकेशन उसको मिल सके। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आइए यहाँ देख रहे हैं हम भारत का इतिहास हमारा विषय है। जैसे मैं कि हमेशा बताता हूं आप लोग को कि हमारा विषय क्या चल रहा है, भारत का इतिहास। प्राचीन पोर्शन जो है हम कवर कर रहे हैं, एंशिएंट पोर्शन हम कवर कर रहे हैं। बौद्ध धर्म जो है हमारा भाग दो है। बेसिक इससे पहले हमने किया है, बुद्ध धर्म लिखा गया है, क्षमा चाहूंगा, बौद्ध धर्म बुद्ध धर्म भी कहा जा सकता है, लेकिन बौद्ध धर्म से इसको मेंशन करिएगा। और याद रखिएगा कि इससे जो पहले वाला वीडियो रहा है वो पार्ट टू रहा है, जो कि बेसिक जितने भी क्वेश्चंस किए जा सकते हैं, बेसिक से जितने क्वेश्चन आ सकते हैं आपके एग्जाम में, वो जो है कराए गए हैं। और जो है आपका यहाँ स्टार्ट हो रहा है आपका थोड़ा सा एडवांस लेवल, तो बिल्कुल रिवाइज करते हुए सारी चीज़ों को हम कवर करते हैं। आइए, मैं हमेशा आप लोगों को कहता हूं कि पहले जो है किसी भी प्रकार से इतिहास को अगर पढ़ रहे हैं हम, तो कहानी हमें याद होनी चाहिए। और जब हम कहानी याद कर लेते हैं तो परीक्षा उपयोगी तथ्य जो होते हैं, छोटे-छोटे फैक्ट्स होते हैं, उसको हम दिमाग में संजो सकते हैं, अच्छी तरह से पिरो सकते हैं, ताकि जब हम पेपर हॉल में बैठे तो हम हमें सारी सारी चीज़ें क्या होनी चाहिए, याद आनी चाहिए। ओके, तो यहाँ देख सकते हैं छात्रों, आपको देख दिख रहा है कि ओके यहाँ से दिखेगा। तो याद रखिएगा कि गौतम बुद्ध का जन्म से पे आधारित सारी कहानी हमने पहले देखे थे। उनके पिता का नाम जो है आपका शुद्धोदन रहा है, उनकी माता का नाम महामाया, वो एक क्षत्रिय वंश में पैदा हुए, ठीक है। और उसके साथ याद रखना है, जब महामाया के गर्भ में जब गौतम बुद्ध आए तो उन्हें सुमेध नामक एक बोधिसत्व का स्वप्न आया, जो कि एक हाथी के रूप में भी माना जाता है और आपका एक बोधिसत्व के रूप में भी माना जाता है, ठीक है। इस प्रकार से हमें परीक्षा उपयोगी तथ्य याद रखना है। तो जब वो गर्भ में थे तो उससे याद रखना है कि उसे हाथी से प्रदर्शित किया जाता है, एक हाथी का चिन्ह द्वारा जो है आपको प्रदर्शित किया जाता है जब उनकी गर्भावस्था थी।
अब जो है उनका जन्म जन्म उसमें सॉरी आपका जो सुमेध नामक बोधिसत्व है, उन्हें, उन्होंने कहा कि माता मैं पृथ्वी में मतलब अर्थ में मतलब धरती में अपना अंतिम जीवन मतलब चाहता हूँ कि मैं आपका जन्म लेना चाहता हूँ, ऐसा कहे वो। तो बिल्कुल जो है माता महामाया ने उन्हें परमिशन दिया, बिल्कुल जो है आप जन्म लीजिए। और साथ में उन्होंने इसे शेयर किया अपने पति से, जिनका नाम शुद्धोधन था, जो कि गौतम बुद्ध के क्या थे, आपके पिता थे। उनसे वो शेयर किए तो गौत-, गौतम बुद्ध के पिता शुद्धोधन राजा थे, तो राजा रहने के साथ उन्होंने पंडितों से सलाह ली और सलाह लेने के पश्चात उनको पंडितों ने बताया कि ये बच्चा अगर घर में रहेगा तो एक बहुत ही अच्छा राजा बनेगा, बहुत ही अच्छा क्षत्रिय बनेगा, और अगर ये घर से बाहर गया तो याद रखिएगा ये पूरे दुनिया को ज्ञान देगा। और ऐसा ही हुआ, जब वो घर से बाहर निकले तो आपका क्या हुआ, पूरी दुनिया को क्या देने लगे, आपका बुद्ध धर्म का ज्ञान दिए, अष्टांगिक मार्ग, मंझिम प्रतिपदा, मध्य, मध्यम मार्गी जीवन यापन करने का सारा उद्देश्य दिया, जिसे हम आगे में पढ़ते हैं। आइए यहाँ देख सकते हैं आप, जैसे ही प्रचलन था एक पहले राजपाट में कि जो भी अगर महिला गर्भवती होती है तो प्रसव के लिए वो कहाँ जाती है, प्रसव के लिए वो जो है अपने मायके जाती है। तो जब माता महामाया प्रसव के लिए जा रही थी, अपने अपने मायके जा रही थी, तो याद रखिएगा सालवन का एक वृक्ष मिला और सालवन के नीचे ही उन्हें प्रसव की पीड़ा हुई और गौतम बुद्ध का जन्म हुआ और सारा संसार जो है लहलहाने लग गया, बहुत ही मन, मनोरम हो गया। ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है। आगे आप देखते हैं, कुछ समय पश्चात पश्चात पुस्तकों में दिया है और बहुत सारे स्रोत के अनुसार सात से आठ दिन में माता महामाया की मृत्यु हो गई और जो है माता गौतमी जो कि इनकी मौसी थी, उन्होंने इसका, इनका जो है पालन पोषण किया। ठीक है, इस प्रकार से आगे बढ़ते हैं। इन्हें बहुत ही सुसज्जित और बहुत ही बेहतरीन जीवन यापन करने के लिए, बेहतरीन वर्ड का बहुत उपयोग करता हूं मैं, क्षमा चाहूंगा, लेकिन इसे जो है आप अपने एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस एरिया पे या इंटरव्यू सेगमेंट में जो है यूज़ ना करें, ज़्यादा बेहतर है, थोड़ा और लगता है। ठीक है, कोई बात नहीं, कहीं भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन उन्हें बहुत ही बेहतरीन जीवन यापन करने के लिए क्या मिला आपका, उनको जीवन मिला, सारी सुख सुविधाओं से परिपूर्ण, धनुर्विद्या, खान पान सेवन, सारी चीज़ों का जो है उन्हें क्या मिला, सुविधा मिली। लेकिन उसके पश्चात भी जो है उन्होंने किसका, कौन सा मार्ग अपनाया, अपने चिंतन मनन और स्मरण क्षमता के साथ जो है आपके उन्होंने मंजिम प्रतिपदा मध्यम मार्ग अपनाया और जो है पूरे विश्व के एशिया के ज्योतिपुंज के नाम से कहलाए। तो वही मैंने आप लोगों को समझाया था कि परिस्थिति चाहे जैसे भी हो, अगर मनुष्य अगर अपनी दृढ़ संकल्पिता, दृढ़ संकल्प कर ले कि मुझे पाना है मतलब पाना है, मुझे उपदेश देना है या मुझे इस मार्ग में चलना है तो आपको कोई भी नहीं रोक सकता, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ कहानी आगे बढ़ाते हैं। फिर उसके बाद कुछ समय पश्चात उनका जो है विवाह हो गया उन आपका यशोधरा के साथ, ठीक है। तो गौतम बुद्ध का विवाह किसके साथ हो गया? यशोधरा के साथ। गौतम बुद्ध का प्रथम नाम मतलब कि पहला नाम जो कि उनके माता पिता द्वारा दिया गया था वो था सिद्धार्थ। प्रश्न सीधा सीधा पूछता है, ठीक है। तो इन सब सारी चीज़ों को याद रखना है। देन उसके बाद याद रखिएगा कि एक समय हुआ शादी के पश्चात, विवाह के पश्चात जब वो निकले कि अपने पिताजी से उन्होंने परमिशन ली कि पिताजी मुझे जो है जाना है कहाँ, आपका अपने राजपाट को देखना है। तो उन्हें उनके पिताजी को भी लगा कि बिल्कुल ज़रूर देखिए, आपको प्रशासन करना है, आपको शासन करना है। तो वो क्या किए आपका निकले बाहर। तो सबसे पहले उनका जो हृदय परिवर्तन हुआ, उनको जो लगा कि मैं जो है इस मार्ग में क्यों जाऊं, जिस मार्ग में, जिस मार्ग का उन्होंने अनुग्रह किया, मतलब उन, सॉरी आपका जिस मार्ग का उन्होंने चयन किया वो कैसे जाऊं, उसका, उसके लिए उनका हृदय परिवर्तन कैसे हुआ वो आज समझते हैं। सबसे पहले उन्होंने एक वृद्ध व्यक्ति को देखा। किन्हें देखा? एक वृद्ध व्यक्ति को देखा। तो उन्होंने अपने सारथी से पूछा, घोड़े चलाने वाले से पूछा कि ये क्या है? तो उनके घोड़े चलाने वाले ने कहा उसे, सारथी ने उसे, उन, उनसे कहा कि हर एक व्यक्ति को एक दिन बूढ़ा होना है और बूढ़ा होने के पश्चात क्या होगा, वो आपका ऐसी उसकी स्थिति होती है। देन उसके बाद उन्होंने आपका एक बीमार व्यक्ति को देखा तो बोले ये क्या है? तो बताया कि बीमार तो व्यक्ति जब बूढ़ा हो जाएगा तो किसी न किसी कारण की वजह से वो, किसी न किसी अभाव की वजह से वो बीमार पड़ेगा और ऐसा होना है, ये कटु सत्य है, ये संसार का सत्य है। तो इसी सत्य को देखते हुए उनकी उनकी नगर नज़र पड़ी एक मृत व्यक्ति पे, और जब उनकी नज़र एक मृत व्यक्ति को पे पड़ी तो फिर सारथी से पूछा कि ये क्या है? तो बोले कि जो भी इंसान यहाँ आया है उसे जाना जरूर है, तो ये जीवन का कटु सत्य है, तो इसे तो हमें अपनाना ही पड़ेगा। तो धीरे धीरे उनका क्या हो रहा था, हृदय परिवर्तन हो रहा था, ठीक है। उसके पश्चात एक व्यक्ति बैठे हुए थे जो कि योगासन की मुद्रा में बैठे हुए थे, एक सन्यासी थे, एक तपस्वी थे। उन्हें उन्हें जब गौतम बुद्ध ने देखा तो बोले ये क्या है? तो सारथी ने बताया कि ये एक तपस्वी है और इसको दुनिया के मोह माया से कोई फर्क नहीं पड़ता, ये अपना भिक्षा मांग के जो है अपने जीवन यापन करता है। देन उसके बाद ये वापस अपनी योग मुद्रा में बैठ जाता है, अपनी साधना में बैठ जाता है, ठीक है। इस प्रकार से याद रखना है। फिर देन उसके बाद उन्होंने निर्णय लिया कि संसार जो है नित्य है, क्षणिकवाद का जो है सिद्धांत इन्होंने ही प्रतिपादित किया, जिसे हम पढ़ेंगे। क्षणिकवाद मतलब कि सारी चीजें जो है नित्य है, यही रह जानी है और हमें जो है अपनी मार्ग को क्या रखना चाहिए, मध्यम प्रतिपदा रखनी चाहिए, जिससे कि जो है हमें ज्ञान की प्राप्ति हो सके। तो उन्होंने जो है अपना गृह त्याग कर दिया, जिसे आपका महाभिनिष्क्रमण के रूप में जाना जाता है, पिछली कक्षाओं में किया हमने, ठीक है। तो गृह त्याग को घोड़े से दर्शाया जाता है और आपका महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है, तो ये याद रखना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं।
फिर उसके बाद उन्होंने सबसे पहले अलार कलाम के पास गया, तो सबसे पहले गुरु जो थे आपके गौतम बुद्ध के, जो आपके अलार कलाम थे, उनके पास कुछ इन्होंने अपनी मतलब ज्ञान की प्राप्ति की, लेकिन वहाँ भी इनका मन नहीं लगा, वहाँ से वो निकल गए। देन उसके बाद पांच साथियों के साथ, कौटिल्य एवं उनके साथियों के साथ जो है आपका ये तप करने लगे, बहुत तपस्या करने लगे, पर भी इसे ज्ञान की प्राप्ति इन्हें नहीं हुई। लेकिन एक समय ऐसा आया जब बोध गया ये गए गया गए तो वहाँ जो है पीपल वृक्ष के नीचे, बोधि वृक्ष के नीचे इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। और ज्ञान की प्राप्ति के पश्चात आपका उन्हीं साथियों के साथ इन्हें शेयर किया, मतलब उन्हीं साथियों को इन्हें उपदेश उन, उन्होंने उपदेश दिया कि आपका क्या जीवन क्या है और हमें अपनाना क्या चाहिए। तो इसे ही जो है आपका धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है। ये रहे कौटिल्य एवं उनके साथी जिन्होंने इन्हों जिनको इन्होंने क्या दिया था, उपदेश दिया था, प्रथम उपदेश दिया था, ठीक है। और कहाँ दिया था, तो सारनाथ में दिया था, ठीक है। उसके बाद इन्होंने बहुत सारी सभाएं की, मैंने बताया था आनंद के बारे में। इनका एक शिष्य था जिन्होंने महिलाओं के प्रवेश पर बल दिया था और गौतम बुद्ध बौद्ध धर्म में महिलाओं का क्या हो गया, आपका आगमन हो गया। पहले बौद्ध धर्म में महिलाओं का आगमन नहीं था, बाद में जो है आनंद ने क्या किया आपका बोल के महिलाओं का भी आगमन जो है आपका बौद्ध धर्म में प्रवेश जो है आपका वर्जित कराया, सॉरी वर्जित कराया बोलता हूँ आपका, सॉरी क्षमा चाहूंगा आपका, महिलाओं का आगमन जो है आपको वो परमिशन दिलाई, ठीक। इस प्रकार से याद रखना है, ठीक। अब उसके बाद जो है याद रखें, कभी कभी त्रुटि हो जाती है भाई, याद रखिएगा। फिर उसके बाद जो है गौतम बुद्ध की कुशीनगर में, यूपी में, उत्तर प्रदेश में कुशीनगर नाम की जगह में जो है उनकी क्या हो गई, मृत्यु हो गई। तो इस प्रकार से इन तथ्य याद हुए। तो इतनी कहानी हमें याद रखना है। अब जो है इनके धर्म एवं सिद्धांत के बारे में पढ़ते हैं, जिससे कि प्रश्न आगे में रखे गए हैं, ठीक है। याद करते जाएंगे सब सारी चीज़ों को। यहाँ दिखाई दे रहा है आपको बौद्ध धर्म के सिद्धांत। बौद्ध धर्म के तीन सिद्धांत है, बहुत सारे सिद्धांत है, जिसमें से एक त्रिरत्न है, सॉरी त्रिरत्न क्या है, बुद्ध धम्म और संघ जो है त्रिरत्न के अंतर्गत आता है, ठीक है। ये याद रखना है, परीक्षा उपयोगी है, ठीक है। ज़्यादा डिटेलिंग में, ज़्यादा जो है डिटेलिंग में जो है आप डिटेलिंग की क्लास कर सकते हैं, बहुत अच्छी तरह से सारा चल रहा है आपका यूट्यूब के माध्यम से, सॉरी आपका एप्लीकेशन के माध्यम से। तो उसमें जो है आप अपना सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, यानी आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सांसारिक दुखों के संबंध में चार आर्य सत्य है। क्या है, दुख है, मैंने कल बताया दुख है तो दुख का भी एक क्या है, दुख समुदाय, मतलब दुख का कोई ना कोई कारण है। गौतम बुद्ध का सिद्धांत रहा है सब्बम दुखम, मतलब सारी चीजें जो है नित्य है, सारी चीजें मतलब सारी इच्छाएं जो है, इच्छाएं की इच्छाओं की वजह से है दुख है, और दुख का कोई ना कोई कारण है और कारण का निरोध किया जा सकता है। उसके लिए आपका दुख निरोधगामी प्रतिपदा, जिसमें अष्टांगिक मार्ग का उपयोग किया जाएगा। और अष्टांगिक मार्ग कुछ इस प्रकार से दिखाई दे रहा है आपको। अष्टांगिक मार्ग संसारिक दुखों के लिए मुक्त हेतु उपाय क्या क्या है, तो आपका सम्यक दृष्टि, हमें अपनी नजर अच्छी रखनी है, सम्यक संकल्प, हमें किसी भी उद्देश्य के लिए संकल्प रखना जरूरी है। फिर उसके बाद क्या, सम्यक वाणी, अगर आप अच्छा बोलोगे तो याद रखिएगा सम्यक आपका कर्म कहलाएगा, कर्मांत। उसके बाद है अच्छा जीवन यापन करोगे तो सम्यक व्यायाम, अच्छा जीवन होगा। कैसे होगा, आपका व्यायाम करना होगा, exercise is the most important for our life. याद रखिएगा अगर आप तैयारी कर रहे हैं, सारी जो भी चीज़ें हैं, लेकिन साथ में जो है एक्सरसाइज <coughs> और आपका व्यायाम है जो उसको अपने जीवन में ज़रूर जो है लाइए, ताकि जो है थोड़ी सी एक्टिविटी जो है आपकी बढ़ जाएगी। इसका मैं आप लोग को प्रमाण देता हूँ। कोई भी व्यक्ति हो, आप देख सकते हैं इतिहास निकाल के या आपका अभी वर्तमान स्थिति में एक्सरसाइज जो है बहुत ही ज़रूरी है, तो एक्सरसाइज हमें अपनाना चाहिए। ऐसे ही जो है इन्हें एशिया का ज्योतिपुंज नहीं कहा जाता है, ऐसे ही योग आसन में जो है इनकी मुद्राएं नहीं दिखाई जाती है। बिल्कुल व्यायाम करना चाहिए लेकिन एक लिमिटेशन में, ओके। अब एकदम वो क्या बाहुबली, सॉरी बॉडी बिल्डर्स वैसे नहीं, लेकिन यह है कि एक रूल होना चाहिए लाइफ में एक्सरसाइज के प्रति, ये मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। देन उसके बाद स्मृति, फिर उसके बाद समाधि। अब ये क्या है <clears throat> कि अष्टांगिक मार्ग किसके चल के जो है क्या प्राप्त किया जा सकता है, आपका भाव तृष्णा मनुष्य जो है और निर्वाण की प्राप्ति की जा सकती है। इस प्रकार से याद रखना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, ये यहाँ देख सकते हैं हम अन्य उपदेश क्या क्या है। तो बौद्ध धर्म जो है अनिश्वरवाद रहा है, कर्मवाद रहा है, कर्म के प्रति डिपेंड है, कर्म करोगे जैसा कर्म करोगे वैसा पाओगे। पुनर्जन्म पे आधारित है, पुनर्जन्म में बौद्ध धर्म विश्वास करता है, निर्वाण पे विश्वास करता है, ठीक है, प्रतिपाद पर आपका विश्वास करता है, मध्यम, मध्यम प्रतिपदा यानी मंझिम प्रतिपदा मैं बार बार बता रहा हूँ, ठीक है, मध्यम मार्ग पे ये विश्वास करता है। इस प्रकार के तथ्य याद रखना है। अब जो है शील क्या क्या है, बौद्ध धर्म में दस शील है, ठीक है, जो इस प्रकार से है, अहिंसा नहीं करना है, सत्य बोलना है, अस्तेय, ठीक है, व्याभिचारी से बचना है, बिल्कुल व्याभिचारी से बचना है, ठीक है, शराब का सेवन बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है, याद रखिएगा। कई लोग तो बोले होंगे ऐसे कैसे नहीं करना है सर, नहीं करना है, बेकार चीज़ें हैं ये सब सारी चीज़ें जो कि आपकी पर्सनालिटी में कहीं ना कहीं इफेक्ट करेगी और आपको कहीं ना कहीं जो है इसका सामना करना पड़ेगा। तो ये जो कह रहे हैं या किसी व्यक्ति ने कहा है, और जो भी जो व्यक्ति जो है अपने अच्छे मुकाम में पहुंच चुका है, अगर उसे देखें तो कई लोग हैं अपवाद में कि आपको दिखेंगे कि जो आपका शराब का सेवन नहीं है, लेकिन याद रखिएगा शराब का सेवन जो है वो ठीक नहीं है, ठीक, मैं ये कहना चाहता हूँ, ठीक है। समय पे भोजन ग्रहण करना है, बिल्कुल रूटीन फॉलो करना है, ये बिल्कुल सही बात है। देन उसके बाद कोमल सैया पर सोने से बचना है, याद रखिएगा जितना कोमल सैया पे सोएंगे उतने आपको बॉडी पेन होगा, यानी मतलब उतनी समस्याएं होती है, इसलिए थोड़ा सा टफ सरफेस में सोना चाहिए, जिससे कि हमें जो हमारा बॉडी स्ट्रक्चर जो है अच्छा होता है। बिल्कुल सही है, सारी चीज़ें साइंटिफिक रही हैं, कुछ कुछ जो है मतभेद रहे हैं लेकिन उससे फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन याद रखिएगा किसी चीज़ के बारे में अगर पढ़ रहे हैं, किसी के बारे में जान रहे हैं, तो याद रखिएगा पॉजिटिव वे पे चलना है, ठीक है। धन संचय से बचना है, ठीक है। उसके बाद यह है स्त्रियों से दूर रहना है, ये जो लिखा गया है इस पे बल नहीं, अभी मजा आ रहा होगा लड़के लोग को कि स्त्रियों से बचना है, लेकिन याद रखना है छात्रों कि स्त्रियों को भी पुरुष से बचना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, ये नृत्य गान आदि से दूर रहना है, ठीक। अब एकदम बचना है, इससे तात्पर्य नहीं कि एकदम एंटी हो जाए आप, भाई जो भी है आपका जीवन शैली, विवाह पश्चात या विवाह के संबंध में ये अच्छी चीज़ है, लेकिन बाकी सारी चीज़ें तार्किक तार्किक नहीं है, बाकी सब सारी चीज़ें जो है अनर्थक रही है इनके अनुसार और बहुत सारे लोगों के अनुसार, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं ये। उसके पश्चात है बौद्ध धर्म की मान्यताएं क्या क्या है। अनिश्वरवादी रहे, ईश्वर पे कोई बल नहीं रहा है इनका, बिल्कुल सही है। अनात्मावादी, ठीक है, कर्म फल पर और कर्म फल और पुनर्जन्म की मान्यता रही, जैसे कि मैंने पहले बताया। प्रतिसमुत्पात मतलब होता है, ठीक है, मेरी जबान थोड़ी पलटनी नहीं जल्दी, जन्म पुनर्जन्म का चक्र जिसको महात्मा बुद्ध ने बारह चरण में बताए हैं, जिसकी डिटेलिंग आप अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्षण भंगुरता मतलब कि सारी चीजें नित्य है, यही रह जानी है, जो कुछ समय के लिए आपको सुख प्राप्ति होगी, कुछ समय के लिए दुख प्राप्ति होगी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सन्यासी बन जाना है। लेकिन याद रखिएगा कभी भी अगर कोई गलत कदम उठाने के लिए जाओगे तब याद रखिएगा सारी सारी चीजें जो है आपका क्षणभंगुर है, इस उद्देश्य से हमें पढ़ना है, ठीक है, सन्यासी नहीं बन जाना है, ठीक। हमारा मुख्य उद्देश्य क्या है, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, हमें क्या करना है, पोस्ट पाना है, तो भाई उस उद्देश्य से पढ़ना है। क्षणभंगुरता पे इसका विश्वास है तो कभी भी अगर क्षणभंगुरता से पे बल देना रहा आपको कि हमने गौतम बुद्ध के बारे में ये पढ़ा था, क्षणभंगुरता किसे कहते हैं, तो अगर कुछ समय के लिए कुछ अच्छा पाने के लिए, समझ रहे हैं ना, तो उसके लिए जो है आप कुछ समय के लिए एंजॉइंग मोमेंट पे जाते हैं या आप कुछ गलत कर रहे हैं, तो याद रखिए कुछ क्षणभंगुर है और वो कुछ समय के लिए रहना है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको बुक्स उठानी है, देन उसको रीड करना है और आपको अपना सपना पूरा करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ये। अब यहाँ रहे बौद्ध संगीतियाँ, इससे 101% क्वेश्चंस दिखते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में, तो याद रखना है। पहली बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी में, दूसरी है आपका तीन सौ तिरासी में, दो सौ सैंतालीस ईसा पूर्व में तीसरी हुई, ईसा, फिर उसके बाद जो है हंड्रेड एडी याद रखिएगा, चतुर्थ वाला याद रखना है हंड्रेड एडी, ठीक है, यहाँ लिखाया नहीं है कोई बात नहीं। हंड्रेड एडी में पहले बौद्ध संगीति कहाँ हुई, राजगृह में हुई, हम जाने वाले हैं कहाँ, इसके बाद मगध साम्राज्य, सारी चीज़ों को पढ़ेंगे, लेकिन ये टेबल हमें याद होना जरूरी है। राजगृह में हुई, राजगृह में जब हुई तो महाकश्यप और महा, महाकश्यप या महाकश्यप दोनों एक ही चीज है, इनकी अध्यक्षता कर रहे थे। अजातशत्रु इस समय शासक थे मगध साम्राज्य के। द्वितीय जो है आपका बौद्ध संगीति हुई, कहाँ हुई, तीन सौ तिरासी में वैशाली में हुई, ठीक है। सुबुकामी या सभाकामी बोलते हैं इसे, ठीक है, सुबुकामी लिखा गया है या लिखा जाता है इसे, सुबुकामी या सभाकामी कालाशोक के शासनकाल में जो है ये हुआ, ठीक है। उसके बाद जो है आपका पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र के सॉरी तृतीय बौद्ध संगीति पाटलिपुत्र में हुआ। मोगलीपुर तिस्स ने इसकी अध्यक्षता की। इस समय शासन कौन कर रहे थे, इस समय शासक अशोक कर रहे थे। तो अशोक के समय में आपका तीसरी बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ। और याद रखिएगा अभिधम्म पिटक की रचना भी तीसरी बौद्ध संगीति के समय में हुई, जो कि एक बौद्ध ग्रंथ रहा है, ठीक है। तो इसके प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, मैं सारी चीजें समझाऊंगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, चतुर्थ बौद्ध संगीति कहाँ हुआ, कुंडलवन में हुआ, कश्मीर में हुआ। इस समय कनिष्क जो थे राजा थे, जो कि कुषाण वंश से संबंधित है। वसुमित्र और अश्वघोष इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। इसके पश्चात ही बौद्ध धर्म जो है दो भागों में बढ़ गया, हीनयान और महायान। और आपका ये याद रखना है हमें, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला रहा बौद्ध ग्रंथ एवं उनके रचनाकार। ये, ये रट लो, इसको याद कर लो, प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। क्या है आपका पहला, मिलिंद पन्हो नागसेन ने लिखा है बुद्ध चरित्र और आपका सौंदर्यनंद और शारिपुत्र प्रकरण, हाँ अश्वघोष ने लिखा है, ठीक है। फिर उसके बाद है नागार्जुन ने लिखा है मध्यमिकारिका, ठीक। उसके बाद है वसुतिगम जो है आपका बुद्ध बुद्ध घोष ने लिखा है। फिर उसके बाद है अभिधम्म कोश जो है वसु बंधु ने लिखा है। इस प्रकार के तथ्य इसे रटना पड़ेगा आपको, और एक बार अगर अच्छी तरीके से चार बार पांच बार इसे रट लिए तो पेपर में आपको दिखाई देगा। ये नहीं है कि एकदम से <clears throat> सारी चीजें रटने बैठ जाना है, सॉरी <clears throat> रटने बैठ जाना है, ठीक है। तो सारी चीजों को याद रखोगे तो आपको पेपर हॉल में दिखेगा। इसी के साथ आज स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन सेशन हमारा। पहला प्रश्न है, बुद्ध की मृत्यु के पश्चात प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? अभी थोड़ी देर पहले बताया कि प्रथम बौद्ध संगीति जो है राजगृह में हुई। फिर से आपको दिखा देता हूं, ठीक है। ये रहा आपका राजगृह में हुई, महाकश्यप या महाकश्यप और अजातशत्रु के समय में हुई। तो क्या हो जाएगा इसका भाई, पहले का आंसर तुरंत लगाओ, पहले का आंसर हो जाएगा आपका महाकश्यप द्वारा, ठीक है। ऐसे इमेजिनेशन करना है, और अगर मैं स्लाइड ले ले जाता नहीं हूं तो आपको रिवाइंड करके एक बार देख लेना है, याद कर लेना, तो सारी चीजें याद होते जाएगी। आगे बढ़ते हैं। देन उसके बाद है सप्तपर्णी गुफा स्थित है, याद रखिएगा सप्तपर्णी गुफा जो है आपका राजगीर राजगृह बिहार में स्थित है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद है कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में जो बौद्ध संगीति आयोजित की गई थी उसकी अध्यक्षता निम्नलिखित में से किसने की? मैं बताया कि हमेशा ये प्रश्न ये एक नहीं बहुत सारे प्रश्नों में पूछा गया है, लेकिन इसे रखने का उद्देश्य यही है कि ये पूछे जा सकते हैं, मतलब हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो कनिष्क के समय में कौन किया था भाई आपका <clears throat> वसुमित्र और अश्वघोष, ठीक। तो वसुमित्र होगा इसका आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नागार्जुन जो है शून्यवाद के आपके प्रवर्तक रहे हैं कनिष्क के शासनकाल में ही, और इन्हें ही चीन भेजा गया था। आगे हम प्रश्न देखने को मिलेगा। निम्नलिखित में चार स्थानों में बहुत बौद्ध संगीतियों का सही कालक्रम नीचे दिए गए कूट में लिखे, ठीक है। पहला क्या हुआ, राजगृह हुआ, तो पहले का क्या होगा, दो होगा, ठीक है। तो दो में दिख रहा है आपको, ठीक। उसके बाद है आपका <clears throat> राजगृह के बाद हुआ आपका, आओ एक बार स्क्रीन में देखते हैं, ठीक है, क्रम याद करते हैं एक बार, ठीक। पहला राजगृह में, दूसरा हो गया आपका वैशाली। ऐसे लगाना है, सेंस लगाना है, बिल्कुल सारी चीज़ें याद रहे, सामने से फोकस करने में थोड़ा सा ऊपर नीचे होता है, ठीक है। तो पहले क्या हो जाएगा आपका, पहले का क्या है, सॉरी हाँ राजगृह, राजगृह तो पहला ही होगा, दो, ठीक है, दिख गया। उसके बाद क्या है वैशाली, वैशाली मतलब वन, दोनों में वन दिख रहा है। देन उसके बाद क्या हुआ आपका पाटलिपुत्र में, तो थर्ड होगा। फिर उसके बाद होगा कुंडल वन, कुंडल वन लास्ट है, तो लास्ट में क्या हो जाएगा आपका ये होगा इसका आंसर। ठीक, क्या हो जाएगा डी। पहले का क्या है, राजगिरी, बिल्कुल सही है, एक बार मिला लेते हैं। वैशाली जो है दूसरा बिल्कुल सही है, फोर्थ हो गया आपका पाटलिपुत्र, देन उसके बाद कुंडल बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं, इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। प्रथम बौद्ध समिति यानी संगीति का आयोजन हुआ था, याद रखिएगा अनुरुद्ध शासनकाल में, अजातशत्रु के शासनकाल में, सीधा सीधा दिख रहा है, अजातशत्रु के शासनकाल में प्रथम बौद्ध संगीति हुई थी। तो बौद्ध संगीति से इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। बोध गया में महाबोधि मंदिर बनाया जा गया जहाँ गौतम बुद्ध पैदा हुए थे, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। ठीक है, पीपल वृक्ष बोधि वृक्ष के नीचे, इस प्रकार से इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। ये त्रिपिटक क्या है? त्रिपिटक मैंने बताया, बहुत आपका अशोक के शासनकाल में जब तीसरी बौद्ध संगीति हुई तो आपका अभिधम्म पिटक की रचना की गई। ठीक है, तो यहाँ क्या है आपका बुद्ध के उपदेशों का संग्रह, बिल्कुल सही है। अब ये किस प्रकार से है, तो पहला है आपका सुत्त पिटक, फिर उसके बाद है आपका सुत्त पिटक, फिर उसके बाद है विनय पिटक, फिर उसके बाद आता है आपका अभिधम्म पिटक। ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं ये। फिर उसके बाद है आपका प्रश्न क्रमांक आठ, वह स्तूप स्थल जिसका संबंध भगवान बुद्ध के जीवन के किसी घटना से नहीं रहा है वह है। ठीक है, सारनाथ, धर्मचक्र प्रवर्तन, बोध गया, ज्ञान प्राप्ति हुई। ठीक है, सांची, सांची से तो कुछ याद नहीं आ रहा, कुशीनार मतलब कुशीनगर में, कुशीनगर में इनकी मृत्यु हुई, तो सांची याद रखिएगा, इसका आंसर हो गया नहीं रहा है बोल रहा है। आगे बढ़ते हैं। ये अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान किस राजा के युग में मिला था? याद रखिएगा कनिष्क के शासनकाल में जो है आपका एक देवता का, देवता की उपाधि मिली थी इन्हें। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये अगला है जो हमारा सर्वप्रथम स्तूप शब्द कहाँ मिलता है? तो याद रखिएगा सर्वप्रथम स्तूप शब्द जो है ऋग्वेद में मिलता है। तो याद रखिएगा इसे रिलेट करने का आशय ये है, ये प्रश्न जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछ चुका है, लेकिन अभी दिख रहा है यहाँ, लेकिन cgpsc प्री में पूछा है और SSC में भी इसे पूछा गया है और आपका रेलवे में भी एक बार इसका प्रश्न इस प्रकार से पूछा गया है। ठीक, तो वन लाइनर फैक्ट याद रखना है कि ऋग्वेद में है स्तूप वर्ण का जो है आपका उल्लेख मिलता है। नालंदा विश्वविद्यालय की संस्थापना के युग है, याद रखिएगा गुप्त काल में नालंदा विश्व मतलब विश्वविद्यालय की स्थापना हुई कुमार गुप्त के द्वारा। ठीक है, इस प्रकार से याद रखना। उन्हीं कुमार गुप्त ने गुप्त वंश पढ़ेंगे, मैं बार बार बता रहा हूँ, मैं सारी चीज़ों को रिलेट करते हुए लेके जा रहा हूँ, तो इस प्रकार से प्रश्न पूछते हैं। बौद्ध धर्म से रिलेटेड जो है आपका नालंदा विश्वविद्यालय रहा है, वहाँ बौद्ध धर्म की आपकी शिक्षा प्रदान की जाती थी, तो आपका गुप्त जो है आपका याद रखना है। ठीक है, बाकी तथ्य जो है आगे में हम सारी चीज़ें करेंगे, तो वहाँ के लिए भी कुछ बचा के रखें। आगे बढ़ते हैं। ये रहा क्षणिकवाद का प्रतिपादन किसने किया, तो बुद्ध ने, बिल्कुल याद रखना है। क्षणिकवाद बार बार बता रहा हूँ, क्षणिकवाद जो है क्षणभंगुरता का जो है इन्होंने सिद्धांत का प्रतिपादन किया, तो इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। ये रहा प्रथम शताब्दी ईस्वी में किस भारतीय बौद्ध भिक्षुक को चीन भेजा गया था? याद रखिएगा प्रथम शताब्दी मतलब हंड्रेड एडी में क्या हुआ आपका चौथी बौद्ध संगीति कनिष्क के शासनकाल में वसुमित्र और आपका अश्वघोष और वसुमित्र ने इसकी जो अध्यक्षता की थी। और इसी समय जो है नागार्जुन जो कि आपके शून्यवाद के प्रवर्तक रहे हैं, उन्हें जो है कहाँ भेजा गया था? चीन, जहाँ पर किसी आपका उन्होंने आपका किसका ज्ञान दिया, बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं ये। उसके बाद है शून्यता के सिद्धांत का सर्वप्रथम प्रतिपादन किसने किया? मैंने अभी बताया, नागार्जुन ने जो है सबसे पहले शून्यता का प्रतिपादन किया। आगे बढ़ते हैं, आइए। उसके बाद है वल्लभी विश्वविद्यालय स्थित था, ठीक है, याद रखिएगा वल्लभी विश्वविद्यालय स्थित था गुजरात में, जो कि एक बौद्ध धर्म का विद्यालय रहा है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, आइए। अगला है प्रश्न हमारा, इस प्रकार से हमारे प्रश्न कंप्लीट हुई। ये रहा आपका लास्ट में पूछा गया प्रश्न, बहुत सारे बच्चों ने बहुत सही उत्तर दिया है इसका। बुद्ध की भारत में पहली जिस मानव प्रतिमाओं की पूजा की गई वो थी बौद्ध बुद्ध की। याद रखिएगा भारत में अगर किसी भी प्रतिमा की मूर्ति की पूजा सबसे पहले की गई है तो आपका किसकी की गई है? आपका बुद्ध की। ये प्रश्न पूछा हुआ है, देख लीजिए RTS राजस्थान वाले पेपर में। आज का क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से साथियों, बिल्कुल इसका आंसर देना है, बहुत ही सोच और समझ के इस पे विचार करिएगा और इसका उत्तर आपको देना है। इसी के साथ इजाजत चाहूंगा, जय हिंद, जय भारत।